गुड मॉनिंग इस्टूडेंट आजाओ सभी आपकी एक और कलास शुरू हो चुकी है बहुत ही उमीदों भरी कलास है बस वही कोसिस करने वालों की कभी हार नहीं होती और कुछ किये बिना यूहीं जैजैकार नहीं होती जी हाँ इनी लाइनों के साथ हम आपकी अगली कलास जरू करते हैं हम पढ़ रहे थे दो चर रासी में अरह की समय करन तो साथियों उसी करम में हम आगे चलेंगे देहान से देखना देखिए एकसरसाइज 3.4 का ये पहला कुश्चन होगा आप सभी NCRT बूक अगर लिए होका अच्छा 10 की तो मिला लो उसमें क्या लिखा गया है पहला कुश्चन में है कि निम्न समिकरणों के यूगम को बिलोपन और बिद्धी तद्धा परतियस्था पन बिद्धी से हल केजिए और बताईए कि कौन सी बिधी उपयुक्त है कोईश्चन मिला लो फिर से बात को सुनो और देखो दोनों करो मतलब परतियस्थापन और बिलोपन बिधी से हल करना है और दोनों में से कौन सी बिधी अच्छी है अभी कलवाली कलास में भी हमने आपको बताया था 3.3 में भी परतियस्थापन और बिलोपन बिधी ना तो चलिए एक बार फिर से आपको मैं दिखा देता हूँ सबसे पहले हम करेंगे बिलोपन बिधी क्योंकि परतियस्थापन तो आप कल देख लियो साथियों बिलोपन बिधी में क्या होता आपको पता है जैसे नाम से अस्पैष्ट है बिलोप करना लोप करना किसी एक को लोप कर दो लोप करना मतलब गायब करना दोनों एक कर्षन को नीचे उपर लिखेंगे x पलस y एकल 5 और ये 2x माइनस का 3y एकल 4 द्यान देना ये समीकरण एक है ये समीकरण दो है इन दोनों में क्या करना है हमें कुछ ऐसा करना है कुछ ऐसा कर कमाल किया गए समझ गए न कि इसमें से एक गायब हो जाए मतलब चाहे तो यक्स को दोनों को गुडांक बराबर कर लो चाहे वाई वाला गुडांक बराबर कर गुणा कर दें, समी करण एक में दो से गुणा कर दें तो गुणा अंग बराबर हो जाएंगे लिखो यहाँ पर समी करण एक में दो से गुणा करने पर क्यूं करेंगे अभी बता रहा हूं ध्यान देना समी करण एक में जब 2 से गुड़ा करोगे तो साथियों ये 2X हो जाएगा प्लस ये 2Y क्यों क्योंकि 2 से इसमें भी होगा 2 से इसमें भी होगा 2 से इसमें होगा तो 2 पंचे 10 और फिर ये समी करण 2 ऐसे लिख लो 2X माइनस का 3Y और फिर एक्वाल 4 ठीक ना? देखो इदर 2X माइनस का 3Y इक्वाल कितना हो गया? 4 ये दोनों हो गया एक्वेशन अब हो हमारा काम बन गया आप कभी बन गया? आसानी से अब आप इनको कर सकते हो करना क्या है? बस वही चिन बदल के काट दो इसलिए तो गुड़ा किया गया ना? गुड़ांक जानते हो के निदर देख लो जैसे सेबन येक्स का पावर 5 लिखा है 9Y लिखा है यहां पर Y का गुड़ांक 9 है येक्स की पावर 5 का गुड़ांक साथ है इसको गुड़ांक बोलते है उसी तरह इसमें देखो यक्स का गुडांग कुछ नहीं है तो एक मानते हैं वाई का गुडांग कुछ नहीं तो एक मानते हैं लेकिन इसमें दो था ना तो हमें दोनों को बराबर करना है किसी भी तरह से चाहे इसका गुडांग बराबर हो जाए चाहे इसका हो जाए तो इसमें देखो हमने यक्स का गुडांग बराबर कर लिया ये देखो गुडा करके हो गए ना बराबर तो जब ऐसा हो जाए तो बस चिन बदल लेते हैं घटाते समय इसको घटा लेंगे दोनों समीकरन को ये कट जाएगा ये दोनों जूड जाएगा पांच वाई ये भी चिन बदल जाएगा देखो घटाते हैं तो सभी चिन बदल जाते हैं जहां प्लस माइनस था प्लस जहां प्लस था माइनस जहां प्लस था माइनस ये भी घट जाएगा च्छे यानि कि अब आप यहां कह सकते हो कि y कमान 6 बटा 5 आया है कितना आया है y कमान 6 बटा 5 नोट कर लो 6 अपान 5 लिख लो जल्दी से अब क्या करेंगे साथियों ध्यान देना जरा थोड़ा सा इधर साइड में देखना अब ये y का जो मान आया ना इसको रख देंगे अगले समिकरण में और फिर वहां से आपका x कमान आ जाएगा चलो रख लेते हैं y कमान समिकरण एक में रखने पर कहीं भी रख लो किसी में भी रख सकते हो कोई लिक्कत नहीं लिख लो y कमान समिकरण एक में रखने पर तो y कमांद समय करण एक में रखोगे कैसे ध्यान दे न समय करण एक है x प्लस y इक्वल कितना है पांच तो रख लो y कमांद 6 बटा 5 है तो x प्लस 6 बटा 5 इक्वल 5 तो x बराबर निकालो के जब तो ये 5 माइनस 6 बटा 5 क्यूं? क्योंकि 5 पहले से था ये उधर देगा तो माइनस हो गया इस तरह से x इक्वल इसके निचे एक लिख लो क्रास मल्टिफल करोगे 25 माइनस 6 बटा 5 यक्वल 5 कमान आएगा 19 बटा 5 देखो x और y दोनों मान हो गए नोट कर लो जल्दी से उसके बाद आगे चलते हम तो ये x और y दोनों के मान आ गए हैं मित्रों इस तरह से आपने देखा कि ये बिलोपन बीधी से हो गया अब हम इसी समी करण को आपको परतियस्थापन बीधी से भी बता देंगे पूरा देखना ध्यान से देखना बहुत ही गवर से देखना मज़दार से सन है ये ठीक ना तो चलो ठीक है देख लेते हैं अब इसी समी करण को परतियस्थापन बीधी से ध्यान देना परतियस्थापन बीधी में क्या होता है बस थोड़ा सांतर होता है उसमें इसमें साथियों उसमें हमें कुड़ांक को बराबर करके काट देना था इसमें हमें ऐसा नहीं करना है दो एक्वेशन दिये गए हैं हम क्या करेंगे पहले एक्वेशन से लेके हल करेंगे ध्यान देना पहला वाला जो equation है इससे हम लिख सकते हैं यक्स इक्वल त्यान दे ना इसमें किसी एक चरपद का मान निकाल लेते हैं उसी पूरे समिकरण की सहाथा से जैसे यक्स को हम एक तरफ कर देंगे बाकी इसको 5-y लिख सकता हूँ लिख सकता हूँ ना कोई मुसीबत नहीं है ना तो साथियों इसे आप बना सकते हो समिकरण 3 यह समिकरण 3 हो गया यह समिकरण 1 यह समिकरण 2 इसको आप दूसरी जगा लिख के अच्छे से बना ले ना मतलब समझना समिकरण 1 है समिकरण 2 और समिकरण 1 से हो गया समिकरण 3 आप क्या करते हैं जो यक्स का देखो एक मान आ गया ना ठीक ना ये बिलोपन भी परतियस्थापन भी धी है है ना चलिए आप क्या करेंगे अब लिखो यक्स का मान समी करण दो में रखने पर क्यूंकि हमने एक से निकाला है तो समी करण दो लिख लो 2 यक्स माइनस 3 y बराबर 4 है यही है ना चलो रख लेते हैं साथियों 5 माइनस y है ना तो यह हो जाएगा 2 इंटो 5 माइनस y माइनस का 3 y बराबर 4 हल कर लो यह 10 हो जाएगा माइनस दो आई माइनस का तीन वाई बराबर चार ध्यान देना और आगे बढ़ते चलना ऐसे ठीक ना दस माइनस दो आई और माइनस का तीन वाई बराबर चार अब देखो साथियों ये दोनों माइनस माइनस है ना माइनस माइनस जुड़ जाएगा यानि कि यह हो जाएगा माइनस का तीन तो जुड़ेगा तो पांच ही तो होगा छे कहां से होगा कितना हो जाएगा पांच वाई यानि कि माइनस का पांच वाई इकोल कितना हो जाएगा देखो यह चार है और यह छे उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा तो यार सिम्पल सी बात है यह 4 माइनस 10 है ना यह 10 उधर गया माइनस हो गया तो यह 3 2 5 यानि कि वाई का अगर बैलू निकालोगे तो यह माइनस का 6 अब बटा 5 देखो वाई कमान फाइनल में आ गया complete हो गया आप साथियों यह जो वाई कमान है आप इसे किसी समी करण नंबर आप दो में रख लेंए चाहे एक में रख लेंगे एक में आसान रहेगा किसी में भी रख सकते हो कोई दिक्कत नहीं है चलिए इदर नहीं दिखे ग­क बताना आपी कैम्रा गुमा देंगे य कमान प्र वाई कमान समीकरण एक में रखने देखो यह गटेगा तो माइनस का चे आएगा यह माइनस का पांच है ना यार इधर जाएगा तो यह भी माइनस होगा मतलब यह कुल मिला के प्लस है तो प्लस यह 6 बटा 5 बराबर 5 तो साथियों यह हो जाएगा यक्स बराबर 5 माइनस 6 बटा 5 तो यक्स बराबर यह 25 माइनस 6 भाई वैसे तो हो गा जैसे अभी तक किये थे नीचे 5 तो यह हो जाएगा 19 बटा 5 देखो चाहे जो विधि लगाओगे उत्तर वही आएगा और आ गया कि नहीं आ गया यह वाही कमान आ गया 6 बटा 5 और यक्स कमान आ गया 19 बटा 5 तो ये दोनों हो गया प्रतिय स्थापन भी दी और भी लोपन भी दी अगर आप पहली बार जुड़े हैं PBR study प्रयाग राज में तो भी चैनल को तुरन सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें और आपको बता दें साथियों एक complete बात अगर आप complete मैथ पढ़ना चाहते हैं 10th का NCRT तो आपके लिए बहुत ही आसान एक तरीका है PBR study 3.0 सर्ज करना यूट्यूब पर यह पूरा नाम है चैनल का यह लेकिन इतना लिखोगे तो आ जाएगा उसकी बाद आपको 10th है और 12 का complete NCRT मैथ इस पर फ्री में मिलेगा यूट्यूब में अगर आपको कोई समस्या होती कलास खोजने में तो आप PBR study एपस इंस्टाल करें और PBR study एपस में आपको एक सीस्टम से पूरी complete मैथ मिल जाएगी किसी परकार की टेकनिकल हेल्प के लिए वाटस अप करें या कॉल करें ठीक ना जैहिन चलते चलते एक निवेदन होगा बिनम्र प्राठना है हाथ जोड़ करके कि इस कलास को अपने कम से कम दो-चार फ्रेंड को जरूर सेयर करिएगा सेयर जरूर करना साथियों जिससे किसी और का भाला हो सके और हाँ अगर इस कलास को आपने देख लिया तो आज के बाद परतियस्थापन और बिलोपन बिधी से समीकरन हल करना सीख जाएंगे 100% कारेंटी है तो सेयर जरूर करना रात्री के दो बजने ये कलास रिकार्ड दोने का टाइम जो हो रहा है काफी टाइम हो रहा है लेट हो रहा है एक बज कर 31 मिनट हो रहा भी दो नहीं बजा तो भाई समझे ना थोड़ा सा महनत ठीक ना इतना करोगे तो बहुत खुसी होगी सुक्रिया झाल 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 झाल